पालेस्टिनेल लडाकु सम्मुह हमासले बंदग बनायको आठ महिना विद्धा समेट नेपाल का विपिन जोशी को अवस्था अग्यात सरकारे प्रष्ट जानकारी नदिये को परिवार को गुनासो सर्वच अदालत को परमादेश अनुसार गंड़की प्रदेश को मुख्य मंत्री मां सुरेंद्र पांडे नियुक्त भहमत सिद्ध गर्ण भने चुनोती सार्वजनिक रेंड ले भार बड़ी रहे का बेला आगामी आर्थिक बर्षा का लागी आंतरिक रेंड मात्र तिन खर्व भन्दा बड़ी लिने सरकार को योजना उत्पाद नमलक चत्रमा प्रतिफल प्राप्त नहुने बिग्यहर को भनाई गाजा र इजिप्ट को सिमा मा पढ़ने हमास को र ननितिक चत्रलाई नियंत्रन मा लिये को इज्रेली सेना को दावी र प्रधामंत्री कॉप एन्वी ए महिला तथा पूरुष वलिवाल लिग को तालिका सार्वजनेक पूरुष तर्फ आठ र महिला तर्फ चोट टोलीले प्रतिफपर्दा गरने नमस्कार कांधिपूर डायरी का साथ मा साथी रमेश र सूरज समाचार अब बिस्तार मा 10 नेपली युवा सहीत 1149 जनाक को इजरायल मा मृत्रिवाय का थियो तेसे क्रम मा हमास लड़ा को ले इजरायली र बिदिसी गरी 202 जनलाई बंदी बने र लगे का थियो मंक्सीर पहिलो साथा बंदक र कईदी साड़ा साथ होने गरी इजरायल र हमास बेश भायको अस्ता युदविराम का क्रम मा हमास ले 222 जनलाई रिहा गरे का थियो तर बिपिनलाई रिहा गरी न हमास ले बंदी बने र लगे को बुदवार 236 दिन पुगे पनी बिपिन को अबस्त बारे सरकार ले अहीर समकुनी पनी जनकारी बाहिरे लेको सेना बिपिन का पारिवारिक सदस्य किसोर जोशिका अनुशार सरकार का तफवाट बिपिनले हाल चमकुनी प्रस्ट जनकारी आयको सेना आफना चोरा बिपिनलाए मुक्त गर्न बुबा महानंद रा आमा पदमाले एसागी सिहदर बार सितलनिबास रा प्रराष्ट मत्रले धाय रहे गाछन तर नेपाल को प्रभवकारी कुटनीती नहुदा बिपिन बारे सरकार बिखा वडशा प्रराष्ट का एक अधिकारी ले सरकार ले बिपिन बारे भुजन रा खबडले उना पहल गरी रहे को दावे गरे उनले इस्डायल मा रहे का नेपाली राजदुद कांतारी जाल ताथा कतार मा रहे का नेपाली राजदुद नरेंद्र बिख्रम ढखाल संगा लगातार संपर्ग करी रहे को बताए असोच 20 को आकरमण पशी इस्डायल रहा हमास 20 को युद्ध मा गाजा सहत्र का हजरो पैलिस्टैन इले ज्यानगुमाई सेखे का सन्थ हमास ले बंदी बनाए का बिपिन सहीत 125 मानिस लाइ भने चाड़ियेको शाइन हमास को नियेंद्रन मा रहे का को रिहाई को पहल गरन इस्डायल सरकालाई देश्बित्र र अंतरास्टे समधाय बाठ समेत च्वर को दबाप शा इस्डायली प्रधानमंद्री बेंजामीन नेता नायू माधी युद्ध नरुके मा आलोचना भःए रहे को शाइ गत्र साता हमास ले इस्डायल मा आक्रमन गरी पसी युद्ध थब चरके को शाइए बिपिन लगायत हमास को नियेंद्र मा रहेका को रिहाई थब अन्योल दवायकाली प्ररास्टमंचीली कतार प्रहमन करेरा रिहाई बारे बार्त गर्णुपनी आचारेको सुझापशा। पुष्टी हुने आधार नदीखियेको र नागरिकता जारी गने क्रमा भयका त्रूटीलाई प्रसासन बाटै सम्मोधन गर्णुपनी भन्दै सरकारी वकिलको कार्यलाई ले स्वीकृति दिये पछी प्रहरीले सिरोहियालाई हाजिरी जमानतमा रिहाग गरेको हो। धनुषा लगिये का सिरोहिया माथी अनुषंदान जारी रहयको बंदै प्रहरीले तीन पटक मैं थाप गरायको थियो। तर नागरिक्तामा प्रशासनिक टूटी मात्र देखिये पची उहाँले रिहागरिये को हो। जिल्ला सरकारी वोकिल को कारलाएका सह न्यायदी वक्ता सुधिप डंगाले अनुषंदान का क्रम्मा खुले का तत्य, प्रमाण र विशाय को अवस्ता हेरे र सिरोहियालाई हाजिरी जमानी माँ छोड़ने निर्णे भायको बतन भाय। एसाइबीच कान्तिपूर का अधिक्से सिरोहियाले आधारवुद अनुषंदान विनाने पक्रावगरी नौ दिन समा हिरासत मा राखे को भन्दै। सो योजनामा समलग्न बिरुदा कानोईनी उपचार खोजने बतनुभाय को सा। कान्तिपूर को पत्रकारी तालाई दुर्मल बनावने र अरुषंचार माधिमलाई पनी तरसाउने दुस प्रयासले आफु माथी पक्रावगरीय को भन्दैमाकुने संका नरहय को समेत उहाले उल्ले कनुभाय। उहाले बिग्रती जारी करदै आफु माथी लागे को नागरिक्ता संबंधी आरुप पक्राव र तेस्पची प्रहरी र प्रशासन को सैली बाले टिपपने गनुभाय। गंडगी प्रदेस को मुख्यमंत्री मा सुरिंदर राज पांडे दोस्रो प्रटक नियुकता हुनुभाय। खग राज अधिकारी को बहारी लाई अबय धानिक ठार कर दे तिस अगी के मुख्य मंत्री कंग्रेस का सुरेंद्र राज पांडिलाई नियुक्त गरना परमादेश जारी करे करे को थियो सर्वचा का नियाधिस द्वय कुमार रेगमी रा सुनिल कुमार पोख्रेल को इजराज ले कंग्रेस प्रदेसवा समसिते दलकनेता पांडिलाई 48 कंटाबित्र गंडगी का मुख्य मंत्री मा नियुक्त गरना परमादेश जारी को थियो मा बिन्दु थापालाई नियुक्त गरना पायको सा गुरूं लम्जूंग रा थापा कासकी बाटर प्रदेसवामा सदस्य निर्भासी दहना पायको हो दुबई नेपाली कंग्रेस का सामसे दहुन सरकारले हरिक बर्षा जसुक और निटित थाद दर हरू परिवर्थन गरदा मेल्टिंग उद्योग धरासाई हुने अवस्था आयको बेवसाई हरूले बता आयकासन मंगलबार अर्थमंत्री बर्षमान पूनले प्रस्तुत गरेको आगामे आर्थिक बर्षको बजेट संगय आयको आर्थिक बिदेकले स्पोंज आयरन को कच्छापदार्थमा भंसार बढ़ाय पची अठार मेल्टिंग उद्योग हरूले पत्रकार समेलन गरेर आफुहर को 36 अर्ब रुपईयां लगानी धरासाई भयको गुनासो गरेका हुन। बिलेट आयात्मा बढ़ाय को सरकार ले दावी गरेको थियो। भंसार लगाउने नितिले उद्योग को प्रतिस्परधात्मा क्रत पादक कत्तो चमता बढ़न नसकने नेपाल उद्योग बानीजे महासंका बरिस्ट पादेक्ष अंजन कुमार स्ट्रेस ठलेक बतावनु भयू। कारफंड उपत्यका ट्राफिक प्रहरी कार लेले नियम उलंगन गरेलाई ही जो देखी कार भाहिक अक्रमा ट्राफिक स्वैम सेबक बनाएरा एक घंटा सरक में खटाओन न थालेको शा। नागरिक लाई नियम उलंगन गरेके आधार मा ट्राफिक स्वैम सेबक का रूपमा सरक मा खटाओन थाले संगे। सामाज इक संजाल र समाज मा बहस शुरू भयको शा। उपध्यका ट्राफिक प्रहरी का राई का प्रहरी बरिष्ट उपरीक रिक्षक SSP जिवनकुमार सरस्ट का अनुसार मा पसे लेन अनुसासन ड्रूत्त गती ट्राफिक बथी को उलंगन लगायत कार भाहिमा परेका लाई स्वैम सेबक का रूपमा परिचालान गरेको हो। सोइमसेवेका रूप मां खटा एकार बाठ कुने दावी बिरोद नहायको उहाले बता नुभाए याथयाद्भेवस्ता बिभाका प्रभक्ता इशुरी पने रूले स्वzhरक नियम उलंखन गरने ले ट्राफिक पुलहरेले कसथकारवः गरने में सत्चा भन्ने बिशुयाए याथयाद्भेवस्ता अयनमा उलेक भोहोयख कुने बतान हुए गोश्णा गर्णों आएको थियो। यस्तु अवस्थामा आगामी आर्थिक बर्ष मां सरकार ले आन्थरिक रेंड मात्र तीन खर्वा तीस अरवर रुपाया लिने योजना बनाये कोशा। अर्वा आन्थरिक रिन्ड लिने तो था बाउन्ण अर्वा तीस करोड बैदेसिक अनुदान रो दुई खर्वा सत्र अर्वा सट्रिक करोड रुपाया बैदेसिक रिन्ड लिने लक्षय निर्दारन गरे कोशा। चालू आर्थिक बर्षको समस्वधित अनुदान भन्दा तीन खर्वा 30 करोड रुपाया ले ठूलू आकार को बजेट लियाये का अर्थमंतरी बर्षमान पुनले रिन्ड का लागे लिये को लक्षय पूरा हुन्ना नसकने टिपणी भाये का चन। रिड मा भर पर्णुपने अवस्ता चुनोवती पुड़ा हुने देख़्िये कोशा। अर्थबीत एबं सत्तारूड राष्ट्रे सोतंत्र पाठी का सांग्षत स्रोणिम उआगले ले भने। पाच प्रतिसद ननाग्डे बनने आथे। अर्फपंद्र को आकार कती सांताउन ना खर्ब सांग्षत अर्थिक बर्ष द्वेजार अनसी अस्चिमा निवर्तमान अर्थमंत्री जनारधन सर्माले बायूरे रिंड बाटा एक खर्ब सत्तरी अर्वर रूपया लिने योज जना साइत सत्र खर्वत तिरानवे अर्वत तिरासी करोड रूपया को बजेट लियाएका थिये। मां सरकारली लक्षिय राखे अनुसार राजसो संकलन हुने पूर्वा अर्थ सचिप कृष्णहरी बासकोटाली बताए। मां सरकारी लक्षिय पूरा हुना सकने बताएंच आर्थिक स्रोथ जुटोवने अर्वको माध्यां भनेको आंतरी क्रींड हो। एसे क्रम मां सरकारले आगामे आर्थिक बर्ष को बजेट मां आंतरी क्रींड तीन खर्वा तीस अर्वा रूपईयां लीने लक्षिय राखे को शं। जबकी अगिलो आर्थिक बर्ष मां एक खर्वा एकाना बे अर्वा रूपईयां आंतरी क्रींड लीने लक्षिय राखे को थियों। अईले को परिष्थिती शर्कारले भने जसरी आंतरी क्रींड उठाउन संभव छकी छाईना भने सवाल उठे को शं। अर्थ सचिप मदुकुमार मराशिनी ले भने जहां सम्मा अवर्थियों आंतरी क्रींड ले भने को तो बगार मा लगानी पठाए रहा त्याहां सब मार्ग सिर्जना गरनी रहा रोजगारी का आउसर दीनी तेस बाटा स्यरी तरकार लेके और को ड्यागदवर बाटा माना टैक्स कोलेक्शन गरे रहा और तो तम्हला च जहां सब्सक्रा अलिवर भने को अवर्थियों आतरी को अनुसार जूत अनुसार जूतों न बिगत का बर्ष हरुमा आजस्ते आईले पनी सहच नवाई को बिग्य हरुको भनाईशं। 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 आईले पनी सहच नवाईशं। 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 उत्पाधन गरना शाहीं ने उध्यमी समेच हज़त सही हुने नाराकुनिस करश सा। इस तैई ग्यास विक्रियता महाईशं। नवाईशंग निपाल ले पनी बज़ेतले प्रजलेशं। पदार्था खाना पकवणे लेकील में एलपी ग्यास को भी सहिए मा सम्होध न गरेकु जनायाकुषा अब अंत्रास्टे प्रसंग इस डिली सेनाले गाजा रा इजिपको सीमामा पर ने हमास को रनेतिक छेत्र नियंतरमा लियेकु जनायाकुषा हमासले हतियार आपूर्ति लगायत का कारे मा प्रवयक गरते आयको फिला डिल्फी करीडोर नियंद्र मा लियेको इज्रेल डिफेंस फोर्स का प्रवक्त लाग उद्रिल गरते बीवीसी ले जनायको सा हमासले सोईस्तान मा बीशोटा सुरूंग मा रफत गाजा मा हतियार भित्रावने गरीको इज्रेली सेनाले जनायको सा इजेल को 110 विलाइ मने इजिप का संचर मा देमलेखंडरन करेगा शन इज़रेल ले गाज़ा को दख्षिनी सेत्रा रफाह मा सहिनी कारवाहिक करेखो नैचीत भाएको द्यखोना मात्रा चाया को इज़िप ले जनाया को सा इजिप्ट संगा बर्द तनव का बिच इजरेल ले फिला डिल्फी करीडोर नियंत्रन मालियेको गोश्णा करीको हो शुरुग मा थप अनुशंदान जारी राखेको इजरेल ले जनायेको छा अवा खेल प्रस्णगा प्रधायमंत्री कॉप एन्वीये महिला तथा पुरुष वल्यवाल लीग प्रतेउख्था को खेल तालिका सार्वजनिक भायको शा आठों समस्करान को प्रतेउख्था आगामी सनिबार देखी जेट 27 कतेश मसंचालन हुने शा काटफंड को त्रीपुरेशोर रेस्थेद रास्टिय खेलकुद परिशद राखेपको कवर्ड हाल मा हुने लिग को उद्गाटन खेल मा पुरुष तरफ टिप टप हेल्थ नेपाल स्पोर्ट्स क्लब र बुडानिल कंठ वलिवाल क्लब बिच प्रतिसपरदा हुने शा दोई तरफगा विजदाले आठ लाख र उपविजदाले चार लाख रुपईया प्राप्त गरनेशन दिग्री सेल्चे समा पुगने शा शुरिदाई बिहाना पाज बजेर नौ मिलेट मा भायो शुर्यास्त साज शा बजेर चाउनना मिलेट पाउने शा हवस्ताईने प्रसंग संगाई कांतिफूर डायरी को यो बुलेटिन अहिलेला येही संकिन छा साथी रमेश्र सुरज बिदा हुन्छों नमस्कार